दोस्तों, आज हम आपको minecto xtra के बारे में बताने जा रहे हैं कि minecto xtra किन फसलों में आप प्रयोग कर सकते हैं और आप इससे क्या लाभ उठा सकते हैं और इसकी प्राइस क्या रहेगी और ये किन किन कीटों पर उपयोग की जा सकती है और इसके रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन आए हैं, क्योंकि हमने इसका अपने खेत में प्रैक्टिकल किया था और लगाई थी तो इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिले हैं। ये syngenta कंपनी द्वारा लॉन्च की गई एक नई तकनीकी पे है और इसमें नया साल्ट कंपोजिशन डला हुआ है जो काफ़ी अच्छा है और और भी इसमें हम आपको बताएंगे आगे चलकर, तो आप वीडियो को पूरा देखना। तो दोस्तों, इसका फुल डोज बताएंगे और इसकी क्या प्राइस रहने वाली है ये भी बताएंगे और ये कब प्रयोग करनी है आपको खेती में, किन किन फसलों में इसका प्रयोग होना है वो फुल डिटेल देने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, बात करें minecto xtra की कि minecto xtra का काम इतना बढ़िया है, मुझे लगा है जब मैंने अपनी खेतों में लगाया है तब मैं, आप देखिए दोस्तों, मैं किसी भी वीडियो यूं ही नहीं मुंह उठा के बना देता। अपने खेत में जब फुल प्रैक्टिकल हो जाता है उसके बाद ही वीडियो बनाई जाती है, क्योंकि किसान भाइयों, जब तक कि आप ही को नहीं पता है कि इसका क्या रिजल्ट है तो आप दूसरों को क्या बताएंगे। तो हम सारी फसलों में जब अपनी फसलें खेती में लगी होती हैं उनमें लगाते हैं दवाइयों का और फुल प्रैक्टिकल करके तभी आपको बताते हैं, नहीं अन्यथा हम नहीं बताते क्या रिजल्ट रहती हैं और ये पूरी डिटेल देते हैं और इसका कौन-कौन सी दवाइयों के साथ इसका प्रयोग किया जा सकता है, क्योंकि कंपनी तो कुछ भी बोलती है, रिजल्ट तो आपको ही पता होंगे ना। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना। तो बात करें minecto xtra की, तो ये दो, दोस्तों ये minecto xtra syngenta कंपनी द्वारा बनाई गई एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम insecticide है। इसका प्रयोग आप अपने खेत में जब आपकी फसल में जैसे कि अगर लाल सूंडी हो या तना छेदक हो या फल छेदक हो या हरी किड़ार हो जो आपके पत्तों को या फल को खाती है, तो इसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है। और इसमें दो कंपोजिशन डले हुए हैं और इसका प्रयोग thrips में भी किया जाता है। इसमें thrips का भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। इसके बाद इसे लगाने के बाद फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी होती है, क्योंकि कोई भी कीट आता नहीं है। जो आपकी सूंडी वगैरह होती हैं, ये फल छेदक, तना छेदक और ये thrips को भी कंट्रोल करती है इसमें, क्योंकि दो कंपोजिशन डले हुए हैं। एक है इसमें Cyantraniliprole है, इसमें 16.9 परसेंट, सोलह पॉइंट नाइन परसेंट है और Lufenuron है इसमें 16.9 परसेंट। ये thrips के काम में आता है। Cyantraniliprole होता है जो आपको ये स्टेम बोरियर या फ्रूट बोरियर के रोकने के लिए काम में आता है। बात करें इसे प्रयोग करने की तो इसका डोज आपको एक एकड़ में ये बीस एम एल की जो आपको बोतल दिख रही है ये आती है, इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। और दोस्तों इसका प्रयोग आप एक टंकी पंद्रह लीटर की टंकी में दो एम एल आपको इसको प्रयोग करें और इसको आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। बात करें इसके कौन-कौन सी फसलों में इसका उपयोग होना है तो दोस्तों आप कपास, गन्ना, मिर्च, टमाटर, पत्ता गोभी, बैंगन और आदि फसलों में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों बात करें ये किन किन दवाइयों के साथ इसका प्रयोग किया जा सकता है तो दोस्तों minecto xtra का प्रयोग आप किसी भी फंगीसाइड, किसी भी कीटनाशक के साथ कर सकते हैं और इसका प्रयोग आप सुबह या शाम को ही करें, तभी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और खेत में नमी होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप इसका स्प्रे करें, खेत में नमी हो, क्योंकि आप सूखे में किसी भी पौधे पे आप मान लीजिए जब आपको बुखार आता है तो आपको देखना कि डॉक्टर बोलते हैं कि पानी ज़्यादा पियो या आपको ड्रिप लगाई जाती है, तो ऐसे ही खेत में नमी होना पहले ज़रूरी है, तभी आप स्प्रे करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।